हलो दोस्तों राना क्लासिजिंग में आपका फिर से स्वा गया थे तो जो बी पी एसी चोशटवी पी प्री की अंसर की संसोधन के संबंद में अजुमत पूर्ण अमड़ेट है उसके बारे में बता रहा हूं तो इस वीडियो को शुरू सेंद तक देखे पसंद आने पन ला ना भूले तो बी पी एसी अभियर्थियों ने संसोधित रिजल्ट जारी करने के लिए किया राजभवन मार्च बिहार लोक सेवा आयोग बी पी एसी की चौशटवी संजुक्त परतियों गिता परिच्छा के अभियर्थियों ने संसोधित आंसर की के अनुसार रिजल्ट जारी करने के लिए बुधवार को परदर्शन किया BPSC अधिकारियों को आंसर किरी में तूटी सुधारने के लिए आवेदन और प्रमान पतर देने के बाद दर्जनों की संख्याम अभ्यर्थी मार्च में सामिल हुए BPSC का रियाला इसे राजभवन तक मार्च निकाला इस दौरान अभ्यर्थी BPSC और राजसरकार के खिलाफ नारेवाजी करते रहे राजभवन में अभ्यर्थियों के परतिनीधी मंडल ने ग्यापन स्वाप कर उचित कारवाई की मांगी राजभवन के बाद अभ्यर्थियों का दल अपर मुख्य सचिव आमीर सुहानी को भी ग्यापन्दे ने पहुचा अभ्यर्थियों का कहना है कि BPSC परबंधन दोहरी बात कर रहा है दिलिप कुमार का कहना कि जिस प्रस्न को तिरशठवी में सही बताया गया है उसे चवसठवी में गलत बता दिया गया एक ही प्रस्न का जवाब एक साल में दो कैसे हो सकता बिसे सग्यों की लापरवाही का खामे आजा अभ्यर्थि क्यों भूगते अरविंद कुमार ने कहा कि BPSC इस समस्या का समाधान चन्ड मिनिट में कर सकता है लेकिन फिर भी इसके लिए चात्रों को संगर्ष करने को मजबूर किया जा रहा है तो पहले भी पताया था कि BPSC की ये ताना साही है जो की चल रही है और क्योंकि ये सही बात है चंद मिनिटों में भी जो कम सकम पूरे कोस्चन नहीं है तो फिर एक दो BPSC में अलग-अलग अंसर क्यों हुए तो इसको जो कि आपको अंसर है जो कि चेंज करना चाहिए था खुद ही चेंज करना चाहिए कि नहीं गलतियां हुए लेकिन उम्मीद है कि बिना है जो कि बहुत भारी विरोध या किसी के दवाब के BPSC खुद जुगने वाली नहीं है क्योंकि अगर खुद भी एक्सपर्ट माल ले कि मैंने गलतियां की है तो इससे पता चलेगा एक और मुद आ जाएगा कि इन्होंने गलत है जो कि बिसे सग्यों को जो कि सेलेक्ट करते हैं इसलिए अपनी लाज बचाने करिए खुद आसानी से BPSC नहीं मानेगा ये तो तै है दवाब जितना बनेगा तब है जो कि या कोट का ओर्डर है जो कि देने पर मजबूर हो जाएगा तब ही जो की BPSC जो की आंसर चेंज कर सकता है तो आगे क्या रनीती है तो आज या उसके बाद पता चलेगा और दूसरी जो ख़बर है वह BPSC से ही सम्मंदित है कि निया अनपाद 10 के अनपाद में संसोधित परिच्छा फल परकासित करने का बिहार लोग सेवा आयोग को दिया था आदेश उसी क्या लोग में जो कि ये निकला है तो पूरा मामला इसको पढ़ते हैं क्या है बिहार लोग सेवा आयोग BPSC ने बूदवार को उस्तम याला कि आद परिच्छ दिया था आयोग ने पूर्म में सफले 1100 वियर्थों के तरिक्त 204 नए अभियर्थियों को मुखे परिच्छा के लिए क्वालीफाइड खोसित के अप्रारंबिक परिच्छा परिच्छा परिच्छान के संख्या साहिती सोचार हो गई है नए सफल 204 प्रत्राइप की बतीस और शाफ़ला बरत्राइप ने जल्द वेब साइट पर दी जाएगी समाने सरेनी का cut-up 163, पुरुस महिला का cut-up करम से 163 और महिला का 153, SC पुरुस महिला का 109, 89, ST पुरुस का 122 वा 107, EBC का 111 और 83, और BC का 133 और 119, सता दिवियां का 135 कटाओ गया है, तो ये खबर इसलिए क्योंकि उन्होंने जो की आरच्छन वाई जो की रियल्ट नहीं दिया था, सिर्फ जेनरल कहीं ज्यादा तर रियल्ट था, तो एक चीजा आप इसमें जो देखने लाइक बात है, कि पूर्म में हैं जो की 1100 जो अब अर्थी थे, उसके अलावा 264 मतलब लगभग ठाई गुना और एक्स्ट्रा रियल्ट दिया गया, तो जब कोट का आदेश जब दिया जाता है, तो नियम के नुसार तो ये इसलिए कहता हूं, कि BPSC जो की 19000 से अगर कोट का आदेश हो चाहे, जिस दवाब से तो ये रियल्ट है जो की ऐसा नहीं है कि 35000 से लेकर 40000 भी रियल्ट आ सकता है, ये निर्फर करता है कि कितने अंसर है जो कि BPSC संसोधन करेगी, और जिस तरह विरोध हो रहा है, BPSC को मानना ही पड़ेगा, आज माने चाहे एक महिने बाद माने या कोट के आदेश से माने, क्योंकि गल्तियां तो BPSC से बहुत बाड़ी हुई है इस बार की प्रीपरिच्छा में, तो इसको कोट में भी है जो कि पुक्ता तरीके से कहने की जरूरत है, कि ताकि ये जो कि संसोधित रियल्ट का खाम्याजा है, क्योंकि लड़के ना भूले, क्योंकि काट आउप भी जो है वो से रियल में 90 के असपा सी होना चाहिए, जो बहुत बड़ा श्यर्श है कि 97 गया किस तरीक तो इसको कम से कम 10 से 15,000 तो देनी चाहिए, और पहले तो अंसर की संसोधन के लिए जो की कोट से माने या दवाव में माने यह देखना है वीपयस, लेकिन मानना तो पड़ेगा है वीपेसी को की तरह देना पड़ेगा तो उमीद है कि दवाब जो की बनाया जाए और इसे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आपने देखा कि नियाएक सेवा में फिर से मौका है जो कि उनको दिया जाएगा नहीं भरा है इसलिए इसे कोई बहुत बड़ा फार्क नहीं पड़ता है कि आज अन्तिम देठे में 64 मेंस के फॉर्म वरने की तो से कोई दिक्टरत नहीं हो कोई परसानी नहीं होगी तो इसी खबर के साथ जो की और इसका जो यह निखा गया देग्जाम नेशन कंट्रोलर चेयर मैं सेक्रेट्री ज्वाइन सेक्रेट्री विहार पॉब्लिक सर्विस कमिशन रिगार्डिंग रिक्टिफिकेशन इन फाइनल आंसर की और रिक्विजेशन फोर एडिशनर रियल टॉप 64 प्री कंबाइंड कंप्टिटि हैं कि गवर्नर को भी दिया गया है तो गवर्न रफ स्टेट अफ बिहार तो यह कल के विरोद का आया कि अब देख सकते इसमें लिखा हुआ है गलत उत्तर देकर हमारे भविस के साथ खिलवार करना बंद करो तो शाठी प्रेसी पीठी एसका आम वी वांट जस्टिस ती इस तरह लोग है जो कि कल है जो कि राजभवन मार्च के दौरान पूलिस से कुछ कहां सुनी भी पूलिस से मार्च को रोका था छात्र राजभवन की और जाने के लिए अड़े तो इस नीखबरों के साथ धन्य अजिए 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 बाद के लिए जए बाद के लिए एक लिए के लिए अग।